Welcome back to our channel student. आज हम लोग करने वाले हैं झारखंड बोर्ड का संस्कृत का क्लास नाइन का जो model set फर्स्ट है उसका solution करेंगे। ठीक है, देखिए टाइम इसमें भी उसी तरह का एक घंटा तीस मिनट है और टोटल मार्क्स जो है वो चालीस मार्क्स का है और आपको सारा ऑब्जेक्टिव टाइप ही एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, उसी से ऑप्शन चूज़ करके आंसर करना है। ठीक है, फर्स्ट में देखिए खंड क में आपका अपठित अबोधनम है। That means कि जैसे इंग्लिश हिंदी में आपको पैसेज मिला उसी तरह से संस्कृत में भी फर्स्ट जो है पैसेज रहेगा, पैसेज पढ़ के क्वेश्चन आंसर को करना है। देखिए तो पैसेज का आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, यहाँ पर से पैसेज का स्क्रीनशॉट ले लेंगे, उसके बाद करते हैं क्वेश्चन आंसर को। तो देखिए फर्स्ट आपका जो क्वेश्चन है कि रामायण कस्य चरित्रम प्राप्यते, रामायण में किसका चरित्र हमें दिखता है। देखिए ऑप्शन ग नंबर श्री रामचंद्रस्य, तो राम भगवान का दिखता है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, इसका ग नंबर चूज कर लीजिएगा। फिर सेकंड क्वेश्चन है कि रा, रामायणस्य लेखका क अस्ति, कः अस्ति, तो रामायण के लेखक कौन है। तो देखिए आप पढ़े ही होंगे, रामायण के लेखक जो है आपके वो वाल्मीकि है। ठीक है, यहाँ जो तुलसीदास है वो रामचरितमानस के लेखक है, रामायण के लेखक वाल्मीकि है, वाल्मीकि। अब उसके बाद थर्ड क्वेश्चन जो है आपका, तो सेकंड में आप ये घ नंबर चूज कर लीजिएगा। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आपका रामायणम कस्मीन छंदसी लिखतम। ठीक है, देखिए इसका ऑप्शन देखिए क अनुष्टुप, इंद्रवज्रा, शार्दुली विक्रीडितम और वंशस्थ। ठीक है, तो इसमें आप आंसर चूज कर लीजिएगा क नंबर अनुष्टुप। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है कि रचनाकारा इति पदस्य किम पर्यायवाची पदम अत्र प्रयुक्तम। ठीक है, पर्यायवाची शब्द बताना है रचनाकार का, रचनाकार मतलब लेखक, उसका पर्यायवाची शब्द बताना है। तो देखिए इसका पर्यायवाची शब्द हो जाएगा ख नंबर लेखक का। उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन है छंदसी इति पदे का विभक्ति अस्ति, विभक्ति बताना है आपको, कौन सा विभक्ति है। ऑप्शन देखिए सप्तमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति, पंचमी विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति। देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा क नंबर सप्तमी विभक्ति। ठीक है, तो क नंबर चूज कर लीजिएगा। उसके बाद खंड कम, खंड देखिए खंड ख होना चाहिए था, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, क्वेश्चन जो आया है उसी में थोड़ा सा मिस्टेक है। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे करना है कि अधोलिखा अधोलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि विकल्पेभ्यम चित्व लिखत। तो जो नीचे क्वेश्चन दिया हुआ है उसका क्वेश्चन का आंसर देना, ये आपका टेक्स्ट बुक से है। ठीक है, पठित अबोधनम that means कि जो आप पढ़े हैं उसी से, तो बुक जो पढ़े उसी से क्वेश्चन दिया हुआ है। देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन है, कवि वीणा पानी की वादयितुम कथयति।
ऑप्शन है वंशीम, वीणाम, ढोलकम, करा, करतालम। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर, वीणाम। नोट कर लीजिएगा। उसके बाद सेवन नंबर क्वेश्चन है, वसंते क्रीदिशा रसाला लसंती। तो ऑप्शन है नीरसा, सरसा, हरिता और रक्ता। तो देखिए आंसर इसका लिख लीजिए आप ख नंबर, सरसा। ठीक है, उसके बाद आगे आपका क्वेश्चन देखते हैं। एट नंबर क्वेश्चन है, सरस्वती इति पदस्य समानार्थिकम समानार्थकम पदम किम। सरस्वती का समानार्थक पद बताना है। तो ऑप्शन है तीरे, अलीनाम, वाणी और रसा, रसाला। देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा गा नंबर, वाणी। ठीक है, वाणी। उसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है कि तटे इति पदे का विभक्ति प्रयुक्ता। तटे में कौन सा विभक्ति का प्रयोग किया गया है? तृतीय विभक्ति, सप्तमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति और प्रथमा विभक्ति। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ख नंबर। ठीक है, ख नंबर चूज कर लीजिएगा, सप्तमी विभक्ति। उसके बाद टेन नंबर क्वेश्चन है कि नीरस इति पदस्य विलोम पदम किम। नीरस का विलोम पद शब्द बताना है आपको। तो नीरस का विलोम शब्द देखिए आपका हो जाएगा सरस। ठीक है, आप एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, संस्कृत में जैसे अगर दिया हुआ रहता है विलोम शब्द लिखने के लिए तो अंत का शब्द मैच करता है। ठीक है, वैसे भी आप इसको ईजिली बना सकते हैं। उसके बाद है इलेवन नंबर क्वेश्चन कि बालिकाया पूर्वम की न दृष्टम अस्ति। ठीक है, तो इसका ऑप्शन देखिए स्वर्ण काकम, स्वर्ण मयूरम, स्वर्ण मृगम मृगम और स्वर्ण पत्रम। देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका क नंबर, स्वर्ण काकम। ठीक है, क नंबर लिख लीजिएगा। उसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, बालिका वृक्षस्य उपरि किम दृष्ट्वा आश्चर्यचकिता अभवत्। ऑप्शन है फलानी, पुष्पानी, प्रसादः, पत्रानी। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर, पुष्पानी। तो नोट कर लीजिएगा इसको। उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन। थर्टीन नंबर में है प्रथमा बालिका केन सोपानेन स्वर्ण भवनम आसदाद। देखिए ऑप्शन है ताम्र सोपानेन, काष्ठ सोपानेन, रजत सोपानेन, स्वर्ण सोपानेन। सोपानेन का मतलब होता है सीढ़ी, ताम्र तांबा का, काष्ठ लकड़ी का, रजत मतलब चांदी का, और स्वर्ण मतलब सोना का। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा थर्टी नंबर का घ नंबर, स्वर्ण सोपानेन। ठीक है, उसके बाद फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, गर्विता बालिका की दृशा स्थाला स्थाल्या चयन चयनम अकरोत्। तो जो वो लड़की थी किस स्थाल्या मतलब थाली, कौन सा थाली का चयन करती है। ऑप्शन वन देखिए, स्वर्ण स्थाल्या, रजत स्थाल्या, ताम्रस्थाल्या और कांस्य स्थाल्या। ठीक है, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका क नंबर, स्वर्ण स्थाल्या। उसके बाद फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, लुब्धया बालिकया कस्य फलम प्राप्तुम। तो बालिका को कैसा फल प्राप्त होता है? परिश्रमस्य, पापस्य, ज्ञानस्य, लोभस्य। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका घ नंबर, लोभस्य। घ नंबर नोट कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है कि मल्लिका पूजार्थी कुत्र गच्छति? मल्लिका पूजार्थी कुत्र गच्छति? ऑप्शन है क नंबर देवघर मंदिरम, काशी विश्वनाथ मंदिरम, मधुरा मथुरा और द्वारका। देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर, काशी विश्वनाथ मंदिरम। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद सेवेंटी नंबर है, उमाया पिता महेन कति संकट मिताम दुग्धाम दुग्धम अप अपछेत्य स्म। ऑप्शन देखिए, सतसेटक, त्रिसंतसेटक, पंचसतसेटक और पंचसतसेटक, पंचासतसेटक। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर, त्रिसंत सेटक। ठीक है, नोट कर लीजिएगा ख नंबर। उसके बाद आपका एटी नंबर क्वेश्चन है, नंदिन्या नंदिन्या पादप्रहारः कः रक्तरंजिता अभवत्। ऑप्शन है मोहना, चंदना, नंदिना नंदिनी और मल्लिका। देखिए इसका आंसर आप लिख लीजिए ख नंबर, चंदना। ठीक है, उसके बाद नाइन्टी नंबर क्वेश्चन है, घट मूल्यार्थ मूल्यार्थम मल्लिका किम दातुम प्रयतेत प्रयतेत। ठीक है, प्रयतते। ऑप्शन है रुपयकानि, धान्यम, स्वभूषणम, न कंचिदपि। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नाइन्टी नंबर का ग नंबर, स्वर्णभूषणम। ठीक है, उसके बाद आपका घ ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, धेनो नामा किम अस्ति। ऑप्शन है कामधेनु, नंदिनी, मल्लिका और सुरभि। देखिए इसका आंसर आप लिख लीजिए ख नंबर, नंदिनी। ठीक है, उसके बाद आपका खंड ख में देखिए आपको व्याकरण से क्वेश्चन दिया गया है। आप इसको पहले निर्देश को पढ़ लेते हैं। निर्देश में दिया हुआ है, अधोलिखित लिखितेषु वर्णेषु पदेषु वर्ण संयोजनम वर्ण वियोजनम व प्रदत्त विकल्पेभ्याम उचित विकल्पम चित्वा लिखत। ठीक है, तो वर्ण संयोजन भी करना है और वर्ण वियोजन भी करना है, मैं जोड़ना भी है और अलग भी करना है। ठीक है, तो ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में देखिए आपका है, प हलंत जोड़ आ ठ हलंत जोड़ अ जोड़ स हलंत जोड़ आ जोड़ ल हलंत जोड़ आ, तो ये क्या बन जाएगा आपका? क नंबर देखिए पाठशाला, तो इसका आंसर क नंबर हो जाएगा पाठशाला, ठीक है। उसके बाद आपका ये है क हलंत जोड़ स हलंत जोड़ अ जोड़ त हलंत जोड़ र हलंत जोड़ ई जोड़ य हलंत जोड़ अ, ये क्या बन जाएगा? तो क श अ देखिए आपका हो जाता है ये छ बन जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन, देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है क्षत्रिय, क्षत्रिय, क्षत्रिय और क्षत्रिय। देखिए सारा का प्रोनाउंसिएशन लगभग सेम है, इसका आंसर आप चूज कर लीजिएगा ग नंबर क्षत्रिय, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे वर्ण वियोजन करना है, आशीर आशीर्वाद दिया हुआ है उसका वर्ण वियोजन करना है। तो देखिए वर्ण वियोजन अगर इसका कीजिएगा तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ग नंबर वाला, ग नंबर को चूज कर लीजिएगा। आ जोड़ स हलंत जोड़ ई जोड़ र हलंत जोड़ व हलंत जोड़ आ जोड़ द हलंत जोड़ आ, ठीक है। आप इसको नोट कर लीजिएगा, ग नंबर को नोट कर लीजिएगा। उसके बाद 24 नंबर क्वेश्चन है राष्ट्रीयता। राष्ट्रीयता का वर्ण वियोजन जब कीजिएगा तो इसका आंसर आपका आ जाएगा क नंबर, ठीक है। र हलंत जोड़ आ जोड़ श हलंत जोड़ ट जोड़ र हलंत, र हलंत जोड़ ई जोड़ य हलंत जोड़ अ जोड़ त हलंत जोड़ आ, ठीक है। क नंबर चूज कर लीजिएगा। उसके बाद 25 नंबर क्वेश्चन है आपका, इसमें वर्ण संयोजन करना है, क हलंत जोड़ स जोड़ अ जोड़ म हलंत जोड़ आ, क्या बनेगा आपका? तो अभी बताए थे क श अ जा करके आपका छ बन जाता है, ठीक है, संयोगी छ। तो इसका आंसर आपका ग नंबर चूज कर लीजिएगा क्षमा, ठीक है। उसके बाद नीचे दिया हुआ है आगे का क्वेश्चन जो 26 नंबर में कि रेखांकित पदानाम संधि संधि या फिर विच्छेदम व विकल्पेभ्याम चित्वा लिख लिखत। तो संधि करना है या विच्छेद करना है, जहाँ जैसा दिया हुआ रहेगा वैसा करना है। 26 नंबर में देखिए क्या दिया हुआ है, त्वम यथोचितम प्रयासम करु कुरु। तो यथोचितम का संधि विच्छेद अगर आप कीजिएगा तो आपका यहाँ पे देखिए ऑप्शन है यथा जोड़ उचितम, यथो जोड़ चितम, यथोचित जोड़ म और य जोड़ थोचितम। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा क नंबर, यथा जोड़ उचितम, क नंबर नोट कर लीजिएगा। उसके बाद 27 नंबर क्वेश्चन है शारदा सर्वदा अस्माकं सन्निधिं वसते। तो सन्निधम का संधि विच्छेद कीजिएगा तो ऑप्शन देखिए आपका दिया हुआ है पहला सत जोड़ निधम निधिम, सन जोड़ निधिम, सन्नी जोड़ धिम और सतनी जोड़ धिम। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा क नंबर, सत जोड़ निधिम। ठीक है, उसका ट्वेंटी एट नंबर है हरिम जोड़ वंदे, इसका संधि करना है। हरिम जोड़ वंदे का ऑप्शन देखिए, हर जोड़ वंदे, हरिम जोड़ वंदे, हरि जोड़ वंदे और देखिए ऑप्शन है हर वंदे, हरिम वंदे, हरि वंदे और हरा वंदे। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ट्वेंटी एट नंबर का ख नंबर, हरिम वंदे। ठीक है, उसके बाद ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है मुने, मुने नमः। इसका मुने का देखिए संधि विच्छेद कीजिएगा। ऑप्शन है मुनि जोड़ ए, मुँह जोड़ नए, मुनो जोड़ ए और मुनि जोड़ ए। तो इसका आंसर देखिए हो जाएगा आपका घ नंबर, मुनि, मुने जोड़ ए, ये कर लीजिएगा। उसके बाद थर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका शिवास्ते संतु पंथाना। तो शिवास्ते का संधि विच्छेद कीजिए। ऑप्शन है शिव जोड़ आस्ते, फिर उसके बाद ख नंबर है शिवा जोड़ आस्ते, ग नंबर है शिवाह जोड़ ते और घ नंबर है सी जोड़ वास्ते। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ग नंबर, शिवा जोड़ ते। ठीक है, उसके बाद थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में देखिए फिर से आपका है निर्देश दिया हुआ है कि जो शब्द रूपाम और धातु रूपाम जो है रूपानाम, शब्द रूपानाम धातु रूपानाम उचित रूपानी विकल्पे चित्वा लिखा। तो शब्द रूप और धातु रूप से है उसको करना है। देखिए थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बालक इति शब्दस्य तृतीय एकवचन की रूपाम भविष्यति। तो बालक का शब्द शब्द से बताना है तृतीय एक वचन में। तो देखिए बालकेन, बालकेन, बालकेन और बालकाया, सुनने में सारा ये तीनों एक जैसा ही लग रहा है। इसमें आपका आंसर हो जाएगा ख नंबर बालकेन। ठीक है, उसके बाद थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है रमा इति शब्दस्य द्वितीय एक वचन की रूपाम भविष्यति। ऑप्शन देखिए रमा, रमाम, रमे, रमा, रम्या। तो इसका आंसर हो जाएगा ख नंबर रमाम। उसके बाद थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है मुनि इति शब्दस्य तृतीय एक वचन की रूपाम भविष्यति। ऑप्शन है आपका मुनिया, मुनीना, मुने और मुनि। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर मुनीना। ठीक है, उसके बाद आगे देखिए आपका थर्टी फोर नंबर है पठ धातो परस्मैपदी लटलकारे प्रथम पुरुषे बहुवचने की रूपाम भविष्यति। तो लटलकार में प्रथ लटलकारे का प्रथम पुरुष बहुवचन में बताना है आपको। ऑप्शन है पठती, पठसी, पठंती, पठामा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ग नंबर पठंती। ठीक है, ग नंबर चूज कर लीजिएगा पठंती। उसके बाद है सेव धातो आत्म आत्मानेपदी लटलकारे प्रथम पुरुष एक वचन की रूपाम भविष्यति। तो ऑप्शन है सेवती, सेवसे, सेवेते और और सेवते। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा घ नंबर, सेवते। उसके बाद देखिए आपका आगे का क्वेश्चन है, अधोलिखिता नाम रेखांकित पदानाम प्रकृति प्रत्यय संयोजन विभाज्य व उचित उत्तरम विकल्पेभ्य चित्वा लिखत। तो विकल्प से चुन करके लिखना है आपको, प्रकृति प्रत्यय के लिखना है, ठीक है। तो देखिए आपका क्वेश्चन है मोहना जलम पातुम इच्छति, तो पातुम का प्रत्यय बताना है आपको। ऑप्शन है पा जोड़ कत्वा, ऑप्शन फिर ख नंबर है पीब जोड़ तुमुन, ग नंबर है पातु जोड़ मा और घ नंबर है पा जोड़ तुमुन। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका घ नंबर, पा जोड़ तुमुन। उसके बाद है थर्टी सेवन नंबर में सह पठ जोड़ कत्वा, पठ जोड़ कत्वा गृहम गमिष्यति। तो इसका जो हो जाएगा आपका ऑप्शन देखिए पाठित्वा, पाठित्वा, पठित्वा, पठितुम। तो इसका आंसर आप चूज कर लीजिए ग नंबर, पठित्वा, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी एट नंबर में आपका है सीता पुस्तकानि आ जोड़नी जोड़लिप पठती। ऑप्शन है आगत्य, आदाय, आनित्व और अन्य। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका घ नंबर, अन्य, आन्य, ठीक है। उसके बाद थर्टी नाइन नंबर है हसंती बालिका अवदत। ऑप्शन है हस तुमुन, हस जोड़ तुमुन, फिर है हस जोड़ सानच, फिर ग है हस जोड़ सत्र और घ है हस जोड़ कत्वा। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ग नंबर, हस जोड़ सत्र। उसके बाद फोर्टी नंबर क्वेश्चन है मोहना रामायणम पठित्वान। तो ऑप्शन देखिए इसमें चूज कर लीजिएगा, दिया हुआ है पट जोड़, पट जोड़ कत्व, उसके बाद है पट जोड़ कत्वतु, फिर है पट जोड़ सत्र और फिर है पट जोड़ सानच। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, तो आप चूज कर लीजिए ख नंबर, पट जोड़ कत्वतु, ठीक है। इस तरह से आपका संस्कृत का सेट वन मॉडल का सेट वन जो है आपका अभी कंप्लीट हो गया है। और भी मेरा वीडियो है, आप प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर लेंगे, उसमें सारा model set का solution हो चुका है। सेट वन सेट टू सारा सब्जेक्ट का आप देख सकते हैं, ठीक है। तो फिर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को और चैनल को साथ ही सब्सक्राइब करें। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care. New viewers जो अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो मेरे चैनल पे जाएंगे, सब्सक्राइब का बटन क्लिक करेंगे और साथ ही उसके बाद यहाँ पे बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो उससे फिर जो भी मेरा न्यू वीडियो है उसका आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। उसके बाद साथ ही आप देख सकते हैं कि प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट पे जा करके आपको सारा जो है नाइन्थ क्लास से रिलेटेड सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन आंसर आपको मिलेगा। फिलहाल अभी आपको देखिए इंग्लिश का, इंग्लिश का कुछ मिलेगा, आप इंग्लिश का देख सकते हैं। इंग्लिश बिहाई बुक का आपको मिल जाएगा क्वेश्चन आंसर और चैप्टर एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा। उसके बाद जो आपका सेकंड इंग्लिश मूवमेंट बुक है उसका भी आपको क्वेश्चन आंसर और चैप्टर एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। उसके बाद आप इसमें देखिएगा कि मॉडल प्रैक्टिस सेट क्लास नाइन का भी मैं एक सीरीज़ चला रहा हूँ जिसपे आपको मॉडल प्रैक्टिस सेट से रिलेटेड सारा सीरीज़ मिलेगा कंप्लीट, तो आप यहाँ पे जा करके देख सकते हैं।